हम यहां पर देखने वाले हैं एक सैंडविच कैसे बनता है सब्वे में तो अब यहां पर रेड बूल ने क्या दिपिंदर गोईल जुकि जमाटों के फाउंटर एंड सी यह है उन्होंने कहा है जानी कि यह आठ लाख करोड की कमपनी बन जाएंगे सूप्रभाद मेरे भाई और भेनो तो यार आज एक ही लेक्चर में कम्प्रीड करेंगे चाप्टर फूर प्लानिंग और इसको पढ़ाने के लिए मैं हमेशा बहुत एक्साइटेट रहता हूं क्योंकि इस चाप्टर में बहुत प्यारी-प्यारी केस्टीज लगती है और हम चीज के स्टडीज के थ्रू समझाऊँगा ताकि जैसे मैं श्राम कॉलेज अब कॉमर्स पहुच पाया था तुम भी एसारी इंडिया के किसे टॉप कॉलेज पहुच पाओ और अपना नारा है NCRT है खास बाकि सबबक्वास बोर्ट या सीवेटी NCRT की लैंग्विज से ही कोश्चन्स आते हैं और लास्टी टेलिग्राम गुरूप बना दिया है नीचे है BST 75 पार मेरे से इंट्राक करने के लिए सारा मेटीरियल पाने के लिए जो रिक्वाइड है तगड़े नंबर लाने के लिए फुल मार्क्स लाने के लिए और डेली जब एक नईने कंपनी स्चार्ट हुए थी इरोप में ठीक है इनके फाउंडर को एक बड़ी तगड़ी प्रॉब्लम आई थी आतो रेडबुल लाखो करोड की कंपनी है बट जब इनके फाउंडर ने पहली बार रेडबुल का फॉर्मुला मार्केट में बेचनी की कोशि करी तो लोग खरीद नहीं रहते अवेर्नेस नहीं थी और उफकॉस उनके पास इतना पैसा उस टाइम था नहीं कि वह एडवर्टाइजमेंट्स करवा है उन्होंने बड़ी एक लैवर चीज करी उन्होंने क्या किया जो इरोप में पब्स बार्स थे और जितने स्पोर्ट आडिटोरियम थे उनके बाहर अपनी टीम को भेजा और उन्होंने क्या किया खाली रेडबुल के कैन्स करश करके कूडे में डाल दिये और सारी तरफ रोड में बिच्छा दिये लोगों को ये दिखाने के लिए कि यार ये कोई मार्केट में नई ड्रिंक आई और हर कोई पी रहा है और उनकी ये ट्रिक ञेंए बाई जब पबलिक ने बहार निलकल के देखा यार हर रेडबुल के कैन्स करना है person से तो अब यहां पे रेडबुल ने क्या प्लान कि या कि भाई मुझे अपने रिवेन्यूस बढ़ाने मुझे मार्केट में स्टैबलिश होना है सेल्स करनी है तो उन्होंने उस चीज को एक रियालिटी बनाने के लिए बहुत ही बड़ी है अपना एक फॉर्मॉला निकाला और इसके थ्रू मार्केट में सक्सेस्फुली आज रैडबूल कई लाग करोड की कंपनी है अब क्या है अब क्या है प्लाइनिंग इस डिसाइडि एन एडवांस यहांपर पर इंपोर्टन दो तीन वर्ड है एडवांस पहले हम एडवांस में से डिसाइड करते हैं क्या वट टू डू कि हमें क्या करना है और कैसे करना है रेड़ गॉल का एक्जामपल हमने देखी लिया कि उसने डिसाइड किया वट तू डू यानि कि सेल्स बढ़ानी है उन्होंन करती है अब तुमने एक्जामपल देखी लिया या रेड़ बूल का कि उनके पास पैसे नहीं तैयाड करवाने के तो उन्होंने कितनी क्रेटिवली अपनी मार्केटिंग कर दी भाई लोगों में ठीक प्लानिंग सीक्स चू ब्रिज दा गाब बेट्वीन वेर वी आर एड मतलब प्लानिंग एक ब्रिज बना देता है कि हम जहां पे हैं और हमें जहां पे जाना है उसके बीच का ब्रिज बना के देता है प्लानिंग छीक है तो अगर आपका प्लानिंग की आये डेफिनेशन एक्जाम में मांगने को तो ये सारी लाइन जरूर लिखनी है अब में मत्था मारें गए ना अभी हम features of learning में मत्था मारें हम कहां चलेंगे हम चलेंगे सीधा हमारे planning process की तरह क्योंकि कि अगर आप ने एक बारी planning process सीख लिया ना तो आपके लिए भाई सब यह सब चीजे सीखना ना बिलकुल second्ट चाम होगा ठीक है हम गलत पढ़ते हैं, हमेशा हम पहले यह सब सीखने लगते हैं, पहले प्लानिंग प्रोसेसर को सब समन में आ जाएगा, अब सुनो मेरी बहुत ध्यान से बात, यहाँ पर एक और इंटरसिंग जी, आप भूल जो बिजनर स्टेडीस पढ़ रहे हो, आप भूल जो, मैं तुम्ह धंदा यह सब कुछ exam point of view से सिखा रहा हूँ, तुम सोचो, तुम्हें class 12th के बच्चे हो, तुम्हें यह decide करना है कि तुम्हें 12th के बाद अपने career में, अपने future में क्या करना है, ठीक, भाई, उसको दिमाह में रखते में, मैं 7 steps पढ़ाऊंगा, अभी सिरफ headings पढ़ाऊं और फिर दुबारा से पढ़ेंगे इसको, और दिखाऊंगा फिर मैं business example और आपको actual में सारी चीज़े पढ़ाता चलूँगा, अगर नहीं समझ में है, बस मेरे को follow करते जाओ, तुम्हें सब कुछ crystal clear हो जाएगा, सुनो, सबसे पहला आपका क्या होता है planning का process, setting objective, यानि अ सारी wealth कमानी है, अपना business करना है, करोडो कमानी है, या तो एक बच्चा हो सकता है, उसका goal हो सकता है, मुझे एक high paying private job करनी है, business business, जितनी tension नहीं पाली, तीसरा बच्चा हो सकता है, मुझे एक सरकारी job चाहिए, जहां पे pay कोई नहीं जादा ना हो, बट एक अच्छा work life balance हो, अपनी vision होती ही, goal होता है, तो तुम्हें सबसे पहले अगर career planning करनी है, ये decide करो भी बैठ के, कि चाहिए क्या life में, पैसा, power, comfort, security, क्या चाहिए, ये चीज हमें सबसे पहले decide करनी हो, तो इसी चीज को हम decide नहीं करते, ठीक है, फिर हमारा second क्या होता है step, कि हम developing premises, हम assumptions लगाते है future के बारे में, कि क्या चीज़े change हो सकती है, जिससे की, इसका मतलब क्या premises का, कि future में ऐसी क्या चीज़े हो सकती है, जो कि जो भी मैंने plan मना है, जो भी मैं decide करने वाला हूँ, उसको positively and negatively impact कर सकती है, for example, आज की rate में, मैं इंडिया के majority top college Delhi University के गया हूँ, as a speaker, मैं जब भी आके बच्चों से बात करता हूँ, commerce के बच्चों की बात कर रहा हूँ, जो B.com या BBA कर रहे होते हैं, उन में से majority बच्चे भाई, आज की rate में AI सीख रहे हैं, programming सीख रहे हैं, Excel सीख रहे हैं, power BI सीख रहे हैं, commerce के बच्चे क्यों सीख रहे हैं, मैं तुम्हें बताता हूँ क्योंकि उन्होंने जब अपने planning premises उन्होंने future के बारे में assumption लगाई उन्होंने इस चीज को देखा कि AI बहुत अगड़ा scene change करने वाला है देखो ये news आई थी recently, इस news में मैं तुम्हें main चीज दिखाता हूँ क्या थी कि Paytm ने, Paytm ने शायद में से हट गया, एक सेकेट पेटीम ने एक हजार लोगों को अपनी जॉब से हटाया और दस से पंदरा वो अपने employees को हटाने वाले क्यों, क्योंकि AI powered automation आ गई है वो AI के through अपने employees को replace कर रहे हैं तो जो बच्चे मैं बता रहा हूँ, मैं जब commerce के colleges जाता हूँ, AI और इन सब के course कर रहे हैं, वो क्यों कर रहे हैं ताकि भाई, future में ऐसा ना, उनकी job AI खा जाए ठीक, तो इस तरीके से हम future के बारे में अपने premises भी set करते हैं क्या क्या हो सकता है और उसके हिसाब से मतना आपको prepare करें, ठीक है, फिर उसके बाद क्या है, identifying alternative courses of action अब मानो किसी बच्चे ने decide किया, कि मुझे एक high paying private job चाहिए, ठीक है, तो क्या कहते है, वो अब देखेगा, मैं क्या क्या कर सकता हो, एक high paying private job के लिए आप B.com कर सकते हो, इंडिया के किसी top college है, SRCC for example, जहां पे आपका average package भाई, 9 lakh रुपे और highest package लगबग 30-40 लाँ चला आ सकता है, या फिर आप कर सकते हो, B.M.S. किसी top college है, यानि कि SSCBS, जहां पे अगेन, आपका average package है, 8 lakh और highest package गया है, सल 40 लाँ तक, या फिर आप IPM कर सकते हो, I.M. इंडौर से, ठीक है, आपका I.M. इंडौर में, अगेन, 5 साल का B.B.M. B.A. का course है, और उसके बाद, आप का लगभग, लगभग, average package, 25 lakh का, highest package, 75 lakh रूपे तक का चला जाता है, I.M. दौर पे, कुछ सालों में, तो एक करोड़ रूपे प्लस भी है, ठीक है, तो आपने देखा, कि यार, ये सारे alternative courses of action है, जिसके through मैं, एक high paying private job ला सकता हूँ, अब देखो, यहां पे क्या है, आप वीडियो बता दो, जिसमें की, मेरे को सारे career options मिल जाए, commerce के, तो भाई, ये वाली video है, तुम्हें नीचे pin comment में, लिंक दे दूँगा, इस video मैंने सारे career options दे रखे हैं, कि आपकी personality का awarding, कौन सा career option आप चूज कर सकते हो, after 12, ठीक है, अब क्या है, अब आपने देखा, कि य यानि कि ये, हर career option का, आप pros निकालोगे, फाइदे निकालोगे, cons निकालोगे, नुकसान निकालोगे, जैसे कि, अगर हम देखे, हम देखे, IPM जबाला career option, वहाँ पे आपका pros क्या है, कि भाई, average package, BB और MBA, एक साथ complete हो जागी, 5 साल में, average package लगबक 25 लाग का है, but, fees कितनी ह है, fees हमारी लगबक चली जाती है, 35 लाग रुपे, हलाकि किसी के पास जेम में नहीं होते, पर loan लेना पड़ता है हर बच्चे को, अगर हम बात करें, SRCC की BCOM करने की, ठीक है, although, आपकी fees साल की मातर 20-25 लाग का है, आपका average package 9 लाग का है, पर competition कितना भेंकर है, आपका almost seat वह उसके according, हम क्या करते हैं, एक list बना लेते हैं, और फिर next step में क्या करते हैं, selecting the best alternative course of action, फिर हम क्या करते हैं, जो भी हमने, पहले तो हमने identify किया था, फिर हमने उसके फायदे नुक्सान की list बनाई थी, और फिर हमने उसमें से सबसे best alternative select किया था, for example, किसी बच्चे ने, भाई क्या किया मैंने, CA को हटा दिया, option को, क्यों हटा दिया, क्योंकि यार, CA जितना difficult course है, और जितना लंबा course है, वो मेरे लिए नहीं है, ठीक है, मैं शायद afford तो कर सकता हूँ, मेरी family afford तो कर सकते है, CA का course, पर मैं इतना पढ़ने में नहीं हूँ कि मैं इतना लंबा कीचू क्याता है, क्या IPM जैसा course तो मैं afford नहीं कर सकता, CA काफी inexpensive course है, और बहुत अच्छा career है, बहुत अच्छी respect है, तो मैं CA की तरफ चला जाता हूँ, तो देखो, होता क्या है, हर इंसान, हर बच्चा, अपनी family situation के according, अपनी पढ़ाई की शमता के according, अपने marks के according, अपने interests के according, अपना अपना जो उसने identify किये थे, अलग-अलग courses of action, उसके pros and cons लिखे थे, उसके basis पे, वो final जो भी decision लेना है, उसको लेता है, और अगर आपको उतना career decide करना है न, exactly यही tips आपको follow करने है, पहले आपको उतना objective clear करना है, life में क्या करना है, पैसा कमाने power चाहिए, x, y, z, फ फिर अलग-अलग career option, सारे आपको पता होने चाहिए, उसके pros and cons फायदे नुक्सान निकालो, और फिर निकालो, कि भाईया, मेरी family के according, मेरे career के according, मेरी interest के according, क्या suitable है, और last होता है, last नी second last होता है, implementation of plan, यानि कि आपने जो भी career option select किया, अब आप final क्या करोगे, आप उस career option क से लिए अपना simply practice चालू कर दोगे, अगर मानों आपने वी को माने सहसा 60 से choose किया है, तो आप क्या करोगे, चालू कर दोगे, और follow-up action, इसमें आप क्या करते हो, day-to-day basis पे check करते हो, कि जो भी, मैं अपने plan के लिए, preparation मैंने start करी है, क्या वो up to the mark हो रही है, यार यह चीज कैसे करना है, यह follow-up action ही तो लेते हो, कि मेरी performance बन रही है, नहीं बन रही मेरे objective तक मेरे जितने decide marks था है, उत तक पहुचने तक, ठीक है, अब देखो मैंने आपको एक career planning के हिसाफ से बता दिया, अब ज़रा देख लेता है business के point of view से, उसके लिए मैं case study बताऊंगा और आप अब exact words mark कराऊंगा, जो आपको लिखने है अपने exam में, ठीक है, यह देखो हमारे लिए यहाँ पर उसके लिए बड़ी interesting case study है, दिपिंदर गोईल जो कि Zomato के founder and CEO है, उन्होंने कहा है, कि हम अगले 5 सालों में आपने profit को 10 गुना करनेंगे, और 100 billion dollar, यानि कि 8 लाक करोड की company बन जाएंगे 2030 तक, ठीक है, अब देखो क्या है, भाई दिपिंदर गोईल ने यह बात करके क्या set किया है, अपने objective set करी है, ठीक है, the first and foremost objective, sorry, step is setting objective, तो उस बंदे ने क्या किया, 8 लाक करोड की company बनना है, और 10 times profitable होना है, must have certain objective, objectives may be set for the entire organization and each department and unit within the organization, अब देखो यह तो ब 10x profitable बनाना है, अगर आज assume कर रहे हैं, एक करोड profit कमारें, तो उसको 10 करोड profit में convert करना है, तो सारे departments का भी तो अलग-अलग objective set होगा, कि भाई, marketing वालों का budget रोका जाएगा, ठीक है, finance वालों को का जाएगा, कि भाईया, profit निकालो, marketing वालों को कम दो, coupons कम दो, और जादा से जादा सेल लाओ, ठीक, तो इस तरीके से क्या है, हर department, company का पूरा objective set हो गया, पर हर department का भी अतना objective set होगा, फिर उसके बाद क्या होगा, developing premises, यानि कि वो assumption करेंगे, अब यहाँ पर क्या लिखा है, planning is concerned with the future, which is uncertain and every planner is using conjecture about what might happen in the future, ठीक है, अब देखो, planning future से relate करती है, तो future त uncertain है, future में कुछ भी हो सकता है, तो हम क्या करते हैं, जो भी planner होता है, वो कुछ ना कुछ कंजक्चर, कुछ ना कुछ assumption लेता है कि future में क्या होगा, therefore the manager is required to make certain assumption about the future, these assumptions are called premises, और इसी वज़े से जो uncertainty होती है, उसको manage करने के लिए हर manager कुछ assumption करता है, और उसे कहते हैं premises, अब दे इसे कि क्या कहते हैं, क्या पता सरकार आके कल को कह दे, और in fact ये तो अभी हुआ है, सरकार ने का delivery जो तुम चार्ज लेरो customer से, उस पे भी GST मारो, पहले नहीं लेते थे, तो सरकार ने का इन से भी GST लो, तो यानि customer के लो और महंगा हो गया, तो यानि sales जमैटो की कम होगी ठीक, जमैटो के उपर आगे जाके कुछ restrictions में भी लग जाएं, क्या पता सरकार आएं और कहें, कि ये जो तुमने delivery partners रखें, इनको fixed salary पे रखो, ये मत करो, कि भाई, तुवो जितना काम करें, उतना pay करें, तो इन सारी चीजों को ना, जमैटो पहले से assume करके चलेगा, और उस हिसाब से अपना plan और dealing करने का way बना के चलेगा, ठीक है, फिर identifying alternative courses of action, अब इसमें क्या है, मैं तुम्हें बहुत interesting चीज बताता हूँ, जमैटो जब, अब तो बहुत बड़ी company है, भाई, इनकी share market में भी listed है, और इनके बहुत ad देखते हैं, पर जमैटो जब नहीं नही company था ना, भाई, इनके पास इतना पैसा नहीं था, कि एड वैड चलाएं तर उदर, तो इन्होंने क्या किया, भाई, तुम्हें meme marketing तुम देख तो बड़े-बड़े ब्रांट्स meme करते हैं, जमैटो अच्छली इसका बहुत बड़ा innovator था, जमैटो ने ना, अलग-अलग alternative courses of action देखे, ठीक है, और उसमें उसने क्या देखा, कि यार हमारा TV ads, radio ad, newspaper है, holding लगाना है, पर उन्होंने एक नया identify किया, meme marketing, social media पे memes जालो, ठीक है, तो उन्होंने इसको identify किया, फिर उन्होंने क्या किया, देखो यहां पे इन्होंने definition क्या लिखी है, बहुत simple सी बात है, once objectives are set and assumptions are made, एक बार objective set कर लिए, assumption मना ली, then the next step would be to set, to act upon those, sorry, and the next step would be to act upon them, there may be many ways to act and achieve objective, तो नम next step क्या है, कि भाई, अब हुन जो भी objective हमने set कि है, उन्होंके लिए action ले, पर action लेने से पहले हमें ये भी तो देखना पड़ेगा, कि कितने सारे रस्ते हो सकते है, उस objective को complete करने क के लिए, and alternative courses of action should be identified, और हम इस step में क्या करते है, जितने भी alternative course of action हो सकते है, उस objective को अचीव करने के लिए, उनको identify करते है, उनको लिख लेते है, फिर हम इस step में क्या करते है, evaluating, the next step is to weigh pros and cons of each alternative, यहाँ पे हम जितने भी alternative है, हमारा newspaper है, radio है, TV है, meme marketing है, उन सब के हम फायदा और नुकसान निकालेंगे, each course will have many variables which have to be weigh against each other, हर तरीके के हर रस्ते के अपने अपने variables होंगे, जिनको हमें मिलाना पड़ेगा, the positive and adequate expect of each proposal need to be evaluated in light of the objective to be achieved, और हर तरीके के, again वही बात repeat कर रखी है, हर तरीके के रस्ते का हमें positive और negative निकालना पड़ेगा, कि हमारे objective तक कौन सा रस्ता हमें पहुचाएगा और कितना अच्छे से पहुचाएगा, ठीक है, क्या क्या उसके फायदे नुकसान होंगे, और फिर होगा, selecting the alternative, selecting the best alternative, this is the real point of decision making, ठीक है, the best plan has to be adopted and implemented, the ideal plan of course would be most feasible, profitable with least negative consequences, अब यहाँ पर क्या है, हम यहाँ पर final, जो हमने लिस्च बनाई, उसक जो कि सबसे profitable हो, जो कि feasible हो, और जो कि हमें सबस्यादा अच्छा output लाके दे, अब देखो, मैं तुम्हें क्या बता रहा था, जमैटों ने देखा, कि भाई, हमारे साथ यह सारे हैं, और तुमने अगर जमैटों के memes देखे हो, भाई, crazy हो तो crazy, देखो, यह मैं तुम्हें थ तरी बंध है, will still deliver quickly, भाई, यह तो बहुत छोटे-छोटे से examples निया है, पर जमैटों को meme marketing का pioneer माना यादा, पाइनियर, क्यों, भाई, इन्होंने इतने कम पैसे में, अपनी कंपनी कि इतनी भयंकर marketing करी है न, तुम सोच भी नहीं सकते, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने सेलेक किया कि भाई, स्चार्टिंग में, कि टीवी, रेडियो, सब गया भाड में, हम करेंगे meme marketing, और फिर इन्होंने, इंप्लीमेंटिंग दा प्लान, यानी, इस इस दस्टेप वेर अधर मैनेजर फंक्शन, आर फंक्शन, आलसो कम इंटो पिक्चर, दस्टेप इस कंसर् पर, प्लान को हम एक्शन में डालना चालू कर देते हैं, और दूसरे managers, या फिर other, जो भी functions होते हैं, management, वो आना चालू हो जाते हैं, अब for example, marketing team ने कहा, कि भाई, हम radio team ही कुछ नहीं करेंगे, हम क्या करेंगे, हम करेंगे, हम करेंगे, अपना meme marketing, पर PR team भी घुसेगी इसम है, और meme marketing ना, double-edged sword है, कहीं meme ज्यादा dank हो गया ना, तो भाई, बहुत अगड़ा backlash मिलता है, और यह तो बहुत companies के साथ हो भी चुका है, ठीक है, और last में क्या करते हैं, follow-up action, to see whether the plans are being implemented and activities are performed according to schedule is part of the planning process, यहाँ पर क्या देखते हैं, कि भाई, जो भी हमने plans बनाए है, वो धंसे implement हो रहे हैं, ठीक है, उसके बाद वो जो schedule बना था, वो धंसे follow हो रहा है, और नहीं हो रहा है, तो उसको कैसे ठीक कर सकते हैं, अब देखो, Zomato ने starting में meme marketing start करी अपनी company में, भाई, उसकी वज़े से उनको customers आने start हुए, तभी तो वो आज तक कर रहे, आज तक Zomato के means, बिल्कुल crazy level के होते हैं, Instagram पे एक बार ही जाके देखना, ठीक है, आज तक वो result deliver कर रहे है, इसलिए मी marketing owner continue करी, अगर वो follow up लेते, और देखते कि यार, यहां से तो हमें कोई फायदा ही हो रहा, तो वो भी फिर घूम फिर के TV भी गयारा पर आ जाते है, तो अब तुम सम की तरह देखो कि real life में कोई भी इंसान करेगा, तो कैसे करेगा, तो बस simple as that, भाई ये थे हमारे planning process, अब तुम्हें के importance, features, definitions सब बहुत easily समझ में आजेगी, second हो में हम करेंगे इसको, ठीक है, so no, definition of क्या है, one of the ways to define planning is setting objectives, planning definition क्या है, हमने भी पढ़ा, पहला क्या है, setting objective for given time period formulating various courses of action to achieve them, ठीक है, हमने identifying various courses of action, then selecting the most possible alternative from various courses of actions available, ठीक है, यही हमने planning process में पढ़ा, और यही उसकी definition है, तो भाई इसको बस simply याद कर ले ना, और exam में लिखाना, अब आते हैं, importance of planning, planning क्यों करना जरूरी है, क्या फायदा होता है, planning करने से, ठीक है, सबसे पहली चीज, planning direction provide कर for the action, ठीक है, अब मैं तुम्हें इसका सबसे बड़ी example दिखा दो, देखो, जो मैं यहां YouTube पे chapters डाल लहूँ, भाई, यह पूरे plan से बने हुए है, ठीक है, कि भाई, इस तारी को यह lecture जाएगा, इस chapter का topic जाएगा, यह वाला topic जाएगा, थोड़ा बहुत इसमें change कर रखा ह पर यह पूरा plan मनावा है, कि मैं तेरा मार्स तक डेली आके, आदा घंटा मात्र पढ़ागे, तुम्हारा syllabus कम्प्लीट करवा दूँगा, और इतनी depth में करवाऊंगा, कि तुम कभी जिन्दगी में भी ना भूलो, ठीक है, अब क्या है, यह पूरा बनावा schedule, तो मेरी team तो खर मैं ही एक intern में जादा स्यादा, ठीक, तो होता क्या है, भाई, हम उस हिसाब से proper planning करके चलते हैं, कि हाँ यार, यह जो PDF तुम देख रहे हो, marking वाली, इसको उस तरीके से बना के चलना है, case studies निकाल के चलनी है, कब हमें हमारी लगबग हफते बर की case studies विगेरा, और marking PDF यह सब ready होती है, कैसे ready है, क्योंकि हमारा plan बनाओ है, कि कौन से दिन कौन से लेक्टर जाना है, तो भाई, मेरे intern को, और मुझे पता है कि कब कौन सा काम पहले से करके रखना है, अब सोचो, इसी में होते 4-5 और लोग involved, ठीक है, तो भाई, वो 4-5 लोगों को भी पता होता, और तो हम इतने बड़े नहीं है, अगर होते, तो उन 4-5 लोगों पता होता है, यार इस schedule के हिसाब से, तो edit तब करनी है, उसके बाद thumbnail तब बनाना है, अभी हम है, दो लोग तो हम ही सारा काम कर लेते हैं, ठीक हैं, तो हमें पूरी proper direction दे देता है planning action करने की, अगर advance में हमें पता हो, planning ensure that the goal and objective are clearly stated, so that the act as a guide for deciding what action should be taken in which direction, ठीक है, ये आपके बिलकुल clear goal state कर देते हैं, कि हमें क्या action लेने और किस direction में, हमने जमैटो का भी अभी example पढ़ा, भाई, उनके पूरी company को पता है, सुनो अभी यहां पे एक important बात है, ठीक है, departments and individual in the organization are able to work in coordination, उनकी पूरी company को पता है, कि भाईया, हमें 5 साल बाद 10 गुना करना है इतने profit को, तो इसके लिए सारे departments उसी तरीके से action करते हैं, और सारे departments को proper direction मिली भी है, कि भाईया, पहले जैसे देते देने, coupons उल्टे सीदे, बिलकुल भर-बर के, अब वो वो वाले coupons नहीं देते हैं, ठीक, अब सुन Planning reduces risk of uncertainty, Planning हमारी जो uncertainty उसको खतम करती है, कैसे, Rapido का तुमने नाम सुना है, भाई, दिल्ली-विली साइड इन जगों पे तो बहुत चलती है, Rapido क्या है, जैसे Ola Uber है ना, वैसे ही bike taxi provide करती है, मैं खुद bike taxi भे travel करता हूँ भाई, योगि दिल्ली का traffic तुम्हें पता ही है, है Rapido इंडिया की सबसे बड़ी bike taxi provider है, बट Rapido ने recently cap business start कर दिया, उन्होंने cap business क्यों start किया, क्योंकि इंडिया में लगबग 4-5 states ने bike businesses को ban कर दिया, उन्होंने का bike taxi चलेगी नहीं, और कई states ने उल्टी सी थी बहुत सारी restrictions लगा दिया, तो इस बात को दिमाग में रखते जिए अगर हम सिर्फ bike के business पे हैं, तो हम out of business हो सकते हैं, अगर सरकार ने किसी भी दिम कोई हमारे खिलाफ rule launch कर दिया, इस वज़े से उन्होंने अब गाड़ियां भी provide करनी चालू कर दिया, टाक्सी बिजनस में, although Uber और Ola से उन्हें कभी compete नहीं करना था, पर uncertainty future को देखते कि भाई यह चीजे दो-चार स्टेट में होगे, क्या पता पूरी country में नहीं हो जाए, और उस तरीके से उन्होंने अपनी cab launch करके अपनी uncertainty को जो नुकसान हो सकते हैं, उनको उन्होंने कम कर दिया, ठीक है, by deciding in advance task to be performed, planning shows the way to deal with changes and uncertain events, ठीक है, चलो, next क्या है, planning reduces overlapping and wasteful resources, ठीक ह मैं सी चीज बताता हैं, जो मेरे साथ recently हुई थी, मैंने देखा था, मेरे साथ नहीं हुई थी, एक creator है, ठीक है, मतलब मेरे दोस्ती है, उस creator के group में तीन editors है, video को जो सारी animation और सारी cut और effects लगाते हैं, वो तीन लोग है, उस बंदे ने क्या किया, अपने group पे video भेजी, और यह नहीं बड़ टैक करा कि कौन से editor को edit करना है, भाई उसने group पे video भेजी और उसके दिमाग से निकल गए और वो चला गया, तीनों editors ने same video को edit कर दिया, यह क्या हुआ, यह faceful activity तो है, overlapping activity तो है, एक काम को तीन लोगों ने कर दिया, ठीक है, अच्छा, एक और मैं तुम छो चाया नहीं, कि कि किसको कौन से 50 करने है, किसको कौन से 50 करने है, दोनों interns ने क्या किया, same ही लोगों को call कर दिया, ठीक है, दोनों को 50-50 को करना था, one to 50 को, दोनों ने ही call कर दिया, अब क्या हुआ, जो second intern ko जिसको 51-100 करना था, उसका तो सारा effort waste हो गया, क्योंकि भाई, again, same लोगों को कॉल हो गै किया फायदा हुआ तो इस तरीके से ट्लैनिंग जब होती है यह बेख फालुक्ट एक्टिविटी रूप जाती है अब क्या है प्लैनिंग प्रमोट्स इनॉवेटिव आइडिया ठीक है प्लैनिंग की वजह से हम इनोवेशन ला पाते हैं इसका सबसे बड़ी एक्जामपल है बाला जी चिप्स इन्होंने कहीं ना एक रेड़ वाली टेक्नीक यूज करी थी भाई बाला जी चिप्स आज के चार हजार करोड़ की कम्पनी है जब इन्होंने नए ने अपने चिप्स लॉंच करें इनकी मार्केट में अब बिसली को डिमांड नी तो इन्होंने क्या किया अपनी ना सारी टीम को अपने वैसे वेस्टन गुजरात पर ग्यारा साइट ज्यादा जलती है तो इन्होंने क्या किया अपने लगबग बहुत सारे सेल्समेन हायर करें और हर दुकान पर डेली बेसिस पे अलग-अलग-अलग-अलग-अलग- सह dove considering 하고 dollar Scripture spectral थे मैं मैं भीज़ता हूं फिर वो कैता है दो महीने से लोक मागी रहे हैं वो कैता थलू होतिमाड आहीं तो यह क्या है इस गुरिल्ला मार्केटिंग के अब देखो यह क्या है इस फ्लाशन अब देखो यह आपई सफ फर्स फंक्शन्ट सबसे इस फह संग्शन और management it share management new ideas can take shape ठीक है क्योंकि planning के हम function अभी पढ़ेंगे planning और्गनेंस, staffing, directing, controlling यह सबसे पहला function होता है इसलिए हम यहाँ पे innovation और creativity यूज कर पाते हैं यह सोचो अगर बाला जी ने starting में यह कर लिया क्योंकि उन्हें पता था यार हमें कोई जानता नहीं उन्होंने starting में यह plan मना के इसको करना चालू कर दिया अगर बाला जी यह चीज़ अपने धंदे में आने के और लाखो चिप्स के लोग जानते ही नहीं और उस चाहिम अगर वह plan मनाने बैठते ना तो वह कुछ नहीं कर पाते हैं क्योंकि वह बहुत डीप जा चुके हो तो इस problem में प्रॉब्लम को उन्होंने starting में identify कर लिया और उसके लिए creative solution निका लिया अगर यह छे महीने बाद लाखो पैकेट्स stop करने के बाद बैठते ना तो फिर यह solution पर वह नहीं आ पाते है फिर वह creativity नहीं दिखा पाते planning facilitate decision making ठीक है planning easy बना देता है decision making को planning देखो यह हमने पढ़ा यह planning helps manager to look into the future यह हमने देख लिया make a choice from among various alternative courses of action ठीक है वह future में look करता है identify करता है alternative course of action और उसमें से best alternative choose करता है the manager has to evaluate each alternative and select the most viable proposition ठीक है हमने planning process में जो सीखा है न एक्जाक उसी चीज को बस यहां पर चेप दिया है ठीक है कि भाई होता क्या है एक manager future में देखता है actions और identify करता है उनको evaluate करता है फिर उसमें choose कर देता है तो क्या है planning के वज़े से easy हो जाता choose करना क्योंकि evaluate करते process follow करते है planning establishes starters of controlling controlling का न हमारे proper chapter है तो इसलिए अगर आपको अभी यह समझना है तो मत्था मत मारना ठीक है बट समझ जाओ तो बहुत ही बढ़िया planning involves setting of goals देखो simple सी बात है जमयाटों का हमने देखा न कि उनका क्या goal है अगले महिने चेक करेंगे कि हमारा क्या profit इतनी स्पीड से ग्रोव हुआ कि 5 साल बाद हमारा five times हो जाए तो यही तो controlling होती है planning provides the goals in goals और standards against which actual performance is major ठीक है plan हमारा क्या था next 10 year में five years में 10 times of evitable होना तो उसने provide कर दिया कि हमारी actual performance जो monthly performance है उसको किस चीच से compare करना है by comparing actual performance with standards managers can know whether they have actually been able to attain the goals or not और जब वो monthly check करेंगे कि क्या हमारा profit उतना भड़ा जितना हमें चाहिए अगर उनका answer yes है तो वो goals को routine कर पाए अगर answer no है तो नहीं कर पाए उन्हें कुछ change करना पड़ेगा ठीक है आज मैं पढ़ाने वाला types of plans भाई यह topic इतना जादा difficult और confusing है ना और मैं ऐसे example और case studies लाया हूँ कि तुम्हारे लिए इतना असान हो जाएगा कि इस lecture के बाद तुम काऊगे यह इस topic को लेकि मैं confused हो रहा था तो चलो start करते हैं देखो plans जो है ना उनको सबसे पहले तो दो broad categories में divide करा गया है कि भाई single use plan ओतर standing plans होते हैं और जितने भी हमारे आठ प्रकार के plans होते हैं वह इनके नीचे ही आते हैं ठीक है अब सुनो single use plan क्या है बूल जो हम planning पढ़ रहें एक बड़ी जरही एक जामपल देखो देखो फॉक्स कौन जो है जो कि एक सिलिकन आपकी चिप manufacturer है वो इंडिया में एक billion dollar और इंवेस्ट करने वाले हैं upcoming apple इंडिया plant के लिए ठीक है एक billion dollar कितने थे 8000 करोड रूपे यह लोग एक और apple की factory लगाने वाले हैं जिसके लिए इतना company decide होगी quality decide होगी क्या क्या material की लगेगी बट यह क्या है एक single use plan है a single use plan is developed for one time event or project एक time के event या project के लिए बनता है यह such a course of action is not likely to be repeated that is there are non occurring in nature non recurring in nature ठीक है यह बार बार नहीं होगा ठीक है the duration of this plan may depend on type of project project के उपर होता है कि यह जो plan है यह week का होगा एक month का होगा years का होगा यह एक single day का होगा क्योंकि आपका एक seminar कराना भी एक single use plan है ठीक आपका एक office का paint करवाना भी single use plan है पर यह project के उपर हो कितना बड़ा होगा these plans include budget programs projects ठीक है देखो मैंने क्या बोला हमारी दो ब्रॉड category है देखो यह types of plans है उसके नीचे हमारी दो ब्रॉड category है एक single use plan और एक है standing plan ठीक है अब उसके नीचे और categories आती है आठ तरीके plan जो हम पढ़ने वाले हैं ठीक है इसमें क्या बोला budget program और प्रजेक्ट आते हैं और standing plans के नीचे भी और चीज़े आती है अगर नहीं समझ मैं आरा tension मतलो video के end तक यह सब कुछ clear हो जाएगा ठीक है हमारा single use plan अब आता है standing plan यह क्या होता है बूल जो planning पढ़ रहे एक बड़ी ज़रा यह video देखो हम यहाँ पे देखने अब उसके बाद हमारा क्या हुआ यह sandwich गया एक ओवन में टोस्ट होने के लिए ठीक उसके बाद भाई यह निकला और वेजीज आई tomatoes आए उसके बाद हमारा क्या आया क्या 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 तो इसको पिकल्स ओनियंस आए sauces आई salt and pepper आएगा और sauces आएंगी और फिर यह sandwich हो जाएगा बंद ठीक है अब यह क्या है समझो यहाँ पर हम क्यों पढ़ रहे हैं क्या है देखो इस company ने चाहे वो सब्वे है मैंने पिछली वाली वीडियो में mcdonald's का example बहुत जादा दिखाए ठीक है शायद आप लोग सो full and final कर रखा है यह पूरा planned है ठीक आपका यह plan पूरे चाहे 1000 बने चाहे 10100 बने चाहे एक लाग sandwich बने और किसी भी world के सब्वे में बने यह fix and final है इसमें हलका full कोई change हो गया तो हो गया बट यह तरीका throughout हर जगे यही follow होना है तो यह क्या है एक sandwich बार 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 बनता है तो इसके लिए standing plan मनाये गया है in fact मैंने पिछले chapter 2 की video में mcdonald's के case में दिखाये भी था कि इनके founder ने यह पूरा plan कैसे बनाये था वो भी दिखाये था पर उस video पर copyright claim आ गया तो अगर वो जानना है तो उस video को जाके देख लो मैं हर video पर copyright claim नहीं लूँगा ठीक है चलो standing plan a standing plan is used for activities that अगर regularly over a period of time क्या regularly होती है over a period of time simple सी बात है जैसे sandwich हमारा regularly बनता है it is designed to ensure that internal operation of an organization run smoothly यह इसले बनाई जाती है to make sure कि organization के अंदर की जो चीजे है वो smoothly चले sandwich जो बन रहा है वो smoothly बने ऐसा ही है वो हर बारी बनाते हुए सोच रहे कि क्या करूं क्या करूं क्या करूं क्या करूं such a plan greatly enhances efficiency ठीक है and routine decision making ऐसा plan efficiency को बढ़ाता है क्योंकि हमें बार-बार सोचना नहीं पढ़ना कि क्या करना है हमें पूरा process हमें पूरा plan मिला हुआ है कि ऐसे ही बना है ठीक है it is usually developed once but modified from time to time to meet business as a requirement needs that's required ठीक है अब आपका क्या है कि पूरा वर्ल्ड में सब्वे पूरे वर्ल्ड में उसके final plan बना हुआ है कि इस तरीके sandwich बन रहा है पर country to country या फिर region to region जो थोड़े बहुत changes है कि इंडिया में लोगों को tomatoes कम पसंद है और मेभी किसी country में आपका हिटली में ज्यादा पसंद है तो वहां पर पांच टमाटों के इंडिया में चार डल जाएंगे तो हल्का फुलका modification चलता रहता है standing plans include policy procedure method and rules standing plan के अंडर कौन कौन से आते हैं यह सारे आते हैं types of plans कोई आपको बार में समझ में आ जाएगा अभी मैं सब जहां नहीं वालो ठीक है अच्छा अब मैंने तुम से अभी तक एक बात जूट बोली थी मैंने बोला था हम आट टाइपस of plans पढ़ने वाले जो भी हम पढ़ना start करेंगे उसमें मैंने बोला कि हमारी दो broad categories है कौन सी single use plan और standing plan फिर मैंने बोला था इन दोनों broad category के अंडर सारे आठो के आठो प्लान आते बट वो जूटता plans जो कि आपके important है सबसे पहला है objectives यार इसको मैं तुम्हें example भी दे देता हूँ पर बड़ा सुनने में easy सा है और मैंने पिछली वीडियो में भी example दिया था जब जमैटो के founder दिपिंदर गोयल ने क्या कहा कि हमें 10x profit करना है अगले पांच सालों में और 100 बिलियन डॉलर कंपनी बन जाएगी हम 2030 सबसे पहला step क्या है objective set करना objective therefore can be said to be the desired future situation which management would like to reach हमारा again यह भी हमारा definition of planning में आता है ठीक कि भाई एक desired future की situation जहां पर management पहुचना चाहती है अब सुनो अगर objective के around चीजे आई तो तुमने वो जो अभी मैंने पढ़ा है अब मार्क करा है वो तो लिखना है यह यह भी लिखना चीजे objective simply stated is what you would like to achieve that is the end result of activities ठीक है अगेन वही वाली बात जो planning की definition ते उसको repeat किया हुआ है कि तुम्हें क्या चाहिए end result में they are usually set by top management of the organization ठीक है याद रखना कौन से type of plan top management set करती है objective ठीक है objectives need to be expressed in specific terms they should be measurable in quantitative terms अब सुनों यह बहुत important है ठीक आपके किसी भी चीज को measure करने के ना दो तरीके तो है quantitative जो यहां पे है और एक होता है qualitative quantitative terms का मतलब होता है जब हम number में express करते है डिपेंदर गोईल ने बोला हमारी कंपनी बनेगी सो बिलियन आठ लाख करोड़ की 2030 तक यह number की बात हो रही है objective हमेशा number में होता है दिपेंदर अगर यह कहते कि 2030 तक हमारी कंपनी बहुत बड़ी कंपनी बन जाएगी यह objective नहीं है यह qualitative method हुआ बहुत बड़ी कितनी बड़ी क्या होता है बहुत बड़ी business में आज तुम business सीख रहे हो कल को जाके management करोगे commerce करोगे याद रखना यह science के बच्चे नहीं हो तु strategy क्या होती है a strategy कही ना कही थोड़ा सा इसको objective से relate करके चलना ठीक है a strategy provides broad contours to an organization's business मतलब क्या है एक objective ना contours का क्या मतलब होता मैं क्या कहता हूँ पहले आप English सीखो business study से पहले इसका क्या मतलब होता है एक broad guideline एक जैसे map होता है ना उसमें एक direction दी जाती है कि हाँ इस area से इस area तक इस straight line में पहुचना है जहां में पहुचना है ठीक है अब सुनो एक तुम्हें बहुत ही प्यारी वीडियो दिखाता हूँ अगेन इस concept को समझाने के लिए इंडिया में Colgate की success का इस बहुत बड़ा राज है school students पर कैसे यह बात है around 2004 की Colgate को मालूम था कि उनके toothpaste का सबसे बड़ा advantage है उसका better taste प्रश देते थे और यह बच्चे उन्हें अपने घर ले जाते थे कहने को तो यह awareness campaign था पर इसी बहाने इंडिया के लाखों गरों तो अपने products पहुचा रहा था अब इंडिया में बच्चे हो या बड़े सभी को free के products बहुत अच्छे लगते हैं इसलिए जैसे ही वह देखते थे कि free में toothpaste मिला है तो वह उसे try ज़रूर करते थे और taste अच्छा लगने पर उनमें से कई लोग Colgate के regular customers बन जाते हैं इंडिया में पता है हमारा टेस्ट अच्छा है अब इंडिया में हम कैसे पहुचा है हर जगे अपना पेस थीक हैं तो उन्होंने strategy क्या बनाई कि आप लोगों को free samples दिए schools के through ultimately पहुचाना उन्हें parents पर ही था ultimately बाइर कौन होता है बड़े होते घर के बाइर ठीक है पर उन्होंने पहुचाया कैसे बिल्कुल अलग तरीके की strategy बना दी कितनी genius strategy बनाई कि यह क्या लिखाव है हाँ पर समझो strategy is a comprehensive plan for accomplishment of an organization goal ठीक है यह एक comprehensive plan होता है प्लान होता है प्रॉपर जो कि organization goal को achieve करने में help करवाता है ठीक है कोल गेट का क्या बोल था इंडिया में घुसना penetrate करना इंडियन मार्केट को ठीक अब सुनों इसमें तीन मेंशन होते हैं determining long term objective ठीक है objective setting जो हमने पीछे वड़ा था उसमें strategy में थोड़ा बहुत objective setting का भी काम आ जाता है ठीक है adopting a particular course of action ठीक यहां पर हम फिर अलग अलग हमारे courses of action होते हैं उसमें से हमें particular course of action choose कर लेते हैं allocating resources necessary to achieve this objective अभी यहां पर क्या था कि allocate resources करना यानि कि अभाई कोल्गेट ने प्लान तो बनानी है schools तक पहुचना है और ऐसे samples देने हैं पर उसके लिए resources भी तो टॉप allocate करने पड़ेगी कि वह लोग जो जाके school से type करेंगे वह production unit चोटी-चोटी sample unit जो बच्चों को जाके देंगे ठीक है आपके जब भी कोई strategy form होती है तो business environment को consideration में लेना होता है ठीक है ऐसा तो नहीं है कि कई Colgate ने इस चीज को consider किया होगा कि हम school से tie up करते वे कोई इंडिया का legal environment तो नहीं hurt कर रहे कि कोई ऐसा law हो कि school के बच्चों से tie up नहीं कर सकते है उनको samples नहीं दे सकते इंडिया के case में ऐसा नहीं तो नहीं ने कर लिया बढ़ कई countries में हो सकता है ठीक है तो ये था हमारा objective or strategy अब सुरू policy हमारा standing plan की category में आता है ठीक है अगर तुम्हें ये याद करना है कर लो नहीं करना छोड़ देना ठीक है पर policy पढ़ लेते हैं policy क्या है policy are general statement that guide thinking or channelize energy towards a particular direction तुम छोड़ो मेरी बात ये सारी बात है छोड़ो तुम्हें एक interesting चीज दिखाता हूँ देखो Amazon से ना ये देख रहे हैं जो मैं माइक यूज कर रहा हूँ यह मैंने Amazon से मंगाया था बोया का 4 GHz का काफी अच्छा माईक है मतलब sponsorship पर तुम्हें genuine चीज दिखा रहा हूँ अब देखो यहाँ पर policy क्या है 7 days replacement policy है return policy नहीं है यानि कि अगर माइक मेरे पास आता है तो इसको मेरे को अगर यह पसंद नहीं आता तो मैं इसे return नहीं कर सकता था ठीक है यह policy है policy का मतलब क्या होता है कि एक general direction है customers को भी कि भाया देखो product आया replace कर देंगे खराब निकला return नहीं होगा अगर पसंद नहीं आया और यह policy सारे internal customer के रहे employees को भी पता है कि भाई return नहीं करेंगे हम आपकी replacement देंगे बट मैं तुम्हें बताता हो एक मेरी वेफकूफी क्या होई मैंने माइक मंगवा लिया था पर मैंने सबसे पहला माइक बंगा था वह apple का मंगवाया ठ चार पांच छे साल से यूज़ कर रहा हूं तो उन्होंने का चर आपके लिए return कर देंगे ठीक है उन्होंने return किया मैंने नया place order किया हाला कि मैं इतना वेफकूफ हूँ मेरी वेफकूफी छोड़ो मैंने दुबारा apple का मंगा है फिर मैंने उनको दुबारा हाथ पैर जोड देते ठीक है तो policy क्या होता है एक general guideline होते है कि sir यही चीज होती है हमारे but depending upon the situation managers को workers को allowed होता है कि exceptions बनाना यह चीजों को देखना ठीक है तो यही बात हुई है general statements that general statement that guide that is guide thinking or channelize energy towards a particular direction ठीक है यह एक general statement है जहां पे हर employee इस तरीके से सोता है कि भाई customer को मोटा मोटा return के लिए तो मना करना ही करना है ठीक है अब they are guides to managerial action and decision in implementation of a strategy ठीक है अब Amazon को अपनी इनकी strategy क्या थी देखो पहले तो हर जगे return allow कर देते थे पर इनके साथ fraud होने लग गए तो इन्होंने strategy क्या बनाई कि भाईया fraud रोकने है उन fraud को रोकने के लिए उन्होंने policy निकाली कि electronic item पर no return रहेगा there are policies for all levels and department in an organization ठीक है चाहे कोई भी level का हो कोई भी department हो हर किसी की policy होती है from major company policy to minor policies छोट भी होती है बड़ी भी होती है मैंने तो तुम्हें no return policy हो छोटा से example दिखा दिया पर हर company में hiring की भी policy होती है firing की भी policy होती है अगर कोई employee कुछ गलत करता है उसकी भी policy होती है ठीक है उसके इलावा manufacturing की भी policy होती है safety की भी policy होती है तो छोटे से बड़े level पर हर जगे policies होती है ठीक है policies define the broad parameters important है broad parameters बताते है within which manager may function the manager may use this is her discretion to interpret and apply the policy देखो हमारी business studies में दिक्कत क्या होती है हमें English नहीं आती English आया तो बहुत बढ़ी है discretion का क्या मतलब होता है अपनी समझ interpret का क्या मतलब होता है उस समझ से किसी चीज को समझना कि क्या लिखा हुआ है ठीक है तो यहाँ पर simply क्या बोली भी है policy एक general आपके parameters broad parameters देते हैं फिर उसके बाद manager के उपर होता है कि वो क्या decision ले ठीक है अब सुनो policy समझ लिया पर policy के बा objective और strategy पड़ा वो दोनों थोड़ा-थोड़ा relate करते हैं अब क्या है policy और rule करता है rule क्या होता है सुनो मेरी बात हर company में न एक zero tolerance rule होते हैं ठीक है मतलब अगर इसके against ये कुछ हुआ तो इसके against कोई भी exception नहीं है rule क्या होते है वो yes or no होते है अगर rule follow हो रहा है तो ठीक है गया है rule book में कहने का मतलब हर organization में religious, sexual ठीक है आपका इंसान की look हर चीज के against एक proper strict rule होता है कि आप किसी ओपर religious comment नहीं कर सकते आप किसी के gender पर comment नहीं कर सकते अगर करा तुरंत firing है बड़ी companies में कोई exception नहीं दिया आता है ये उनका rule है policy नहीं है ठीक है manager को interpret करना नहीं allowed कि च ठीक है तो छोड़ो नहीं religious comment किसी ओर पर मारा गया तो वो fire होगा ही होगा यह rule है इसमें कोई interpretation नहीं लगेगी ठीक है rules are specific statement that inform what is to be done specific statement होती जो बता दी क्या होना चाहिए they do not सुनो ये बात सबसे important they do not allow for any flexibility flexibility or discretion इसमें ना किसी को समझ लगानी है ना कोई exception बनाना यह होना ही है it reflects a manager decision a certain action must or must not be taken must or must not be taken यह बताता है manager को कि क्या decision लेना है यह नहीं लेना है इसकी कोई exception नहीं है अगर यह हुआ है तो यह लेना ही पड़ेगा decision अगर नहीं हुआ है तो नहीं लेना simplest type of plans because अच्छा अगर आपसे question कहीं आ जाए कि सबसे simple type of plan कौन सा होता है वो होता है rule क्यों होता है rule यार क्योंकि manager को इसमें दिमाग नहीं लगाना अगर कोई से उसी ने rule break किया तो action low नहीं किया तो चलने दो ठीक है तो rule होता है अब आ जाते हैं हमारे procedure की तरफ procedure क्या होता है procedure देखो हमने सब्वे में देखा हमने यह भी पढ़ा था procedure क्या standing plan है ठीक है यह मैंने actually procedure कोई समझाने में के लिए यूज किया था ठीक है procedure क्या है हमने पूरा flow देखा की sandwich कैसे बन रहा है पहले प्र इसके बाद क्या हुआ वेजी मीट गया फिर चीज गया फिर और मीट गया फिर वो टोस्ट हुआ फिर vegetables गई sauces गई salt pepper गया फिर वो पैक हो गया ठीक है पूरा आठ दस steps बने वे हैं अब इसमें मैं अगर एक आदा भूल गया तो छोड़ो माफ करना ठीक है अब इसमें कोई भी exception नहीं है पचास हजार sandwich बनेंगे तो वो इसी तरीगे से बनेंगे यह होता है procedure ठीक है पूरा flow पर अब बढ़ लेते हैं method क्या होता है method होता है कि हर जो टास्क है जो हर टास्क है उस procedure में उसको कैसे निवाना है जैसे आपका procedure पहला step क्या था cutting कैसे होनी है भाई cutting को detail में method बताएगा कि उस cutting वाले task को कैसे करना है कि आपको sandwich बीच में से काटना है ऐसा नहीं है पूरा काट के meet के कितने pieces डालने वो method बताएगा procedure ने तो सरफ steps बता दिये हर step को detail करेगा method कि हाँ भाई meet डालने के task में कितनी है कितनी quantity में डालना है फिर अगला क्या था toast चोना है तो method बताएगा कितनी देर toast चोना है कैसे रखना है किस sheet के उपर रखना है ये सारी जो detailing है procedure के हर task के उप activities ठीक है कोई activity sandwich बनाना उसके proper steps बताता है कि क्या क्या करने है they detail the exact manner in which any work is to be performed they are specified in chronological order ठीक है याद है ना chronology समझ रहे हो ये क्या है confused मत होना ये बताते हैं exact manner वर्क टुबीक से exact manner our work perform होना है chronological order में ठीक है यह आपका यह निए बताते हैं कि work में exact जो हर task है उस task में क्या होना है यह बस यह बता रहा है कि भाई chronology का क्या मतलब होता है यह फिरीए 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 अम इच्छागा मीम अगर याद है तो समझ जाओगे ठीक है नहीं भी याद तो chronology steps बताते है exact उसमें कोई हेर फिर नहीं हो सकती step 2-3 के बाद नहीं आएगा तो यह chronology बता देता है अब आपका क्या है method क्या है method provide the prescribed ways or manner in which a task has to be performed considering the objective ठीक है आपका कोई भी टास्क है उसमें वो exact ways or manner बताता है ठीक है it deals with a task comprising one step of a procedure मैंने बोला ना जो procedure में हर step होता है उसका वो बताता है and specify how step to be performed और फिर वो बताता है कैसे procedure में लिखे वे हर step को ढंग से करना है उसकी proper detailing ठीक है अब देखो हमने क्या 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 कर लिया हमने objective strategy policy rule और procedure और method कर लिया अब हम पढ़ने वाले है program और budget यह दोनों single use plan है ठीक है program क्या होता है देखो हमने अभी Foxconn क example देख लिया था ना तुमने यह लगा रहे वो कितने कितने थे भाई मैं बूल गया एक बिलियन आठ हजार करोड हाँ Foxconn provide detailed statement about a project project क्या होता है भाई वो फैक्टरी लगाना प्रोजेक्टी है अब उसमें वो प्रॉपर बताता है कि objective क्या होंगे policy क्या होगी procedure क्या होगी rules क जाओंगे task क्या होगे human and physical resources क्या लगेंगे and budget क्या होगा उस पूरे काम को निप्टाने के लिए ठीक है अब देखो जो program होता है जैसे factory लगाना है उस factory लगाने के लिए सिरफ उस specific सिरफ उस specific project के लिए factory लगाने के उसके लिए अपने अपने सारे rules policies procedure क्या कहते हैं आपका budget सब बनेगा ठीक है बट उनको यह policies procedure rules इन सब को discard कर दिया जाएगा fact दिया जाएगा जब आपका project complete हो जाएगा budget क्या है बजट क्या है बजट क्या है budget is a statement of expected या तो बैसे नाम से भी समझ रहे हो ना इंगलिश तो नहीं भूल गया बजट क्या है एक statement होती है कि क्या result हम expect कर रहे है numerical terms में ठीक है budget सबसे important budget की चीज़ है यहाँ पर कोई अच्छा हो जाएगा बढ़िया काम हो जाएगा हम कहते हैं या रहे लाला कितना बढ़िया कितना percent बढ़िया कितने रुपे से बढ़िया ठीक है it is a plan which quantifies future facts and figures यह वो तरीके का plan है जो future के facts को and figures को quantity में डालता है ठीक है कि कितना हर चीज हम पैसे में बात करते हैं for example a sales budget में forecast बढ़ अच्छे में also be prepared to show number of workers required at a factory and peak production month ठीक है एक different type of budget का एक और example दिया है इन्होंने कि भाई एक budget हमारे यह भी बता सकता है कि एक factory में production के दुरान peak months में कितने लोग चाहिए होंगे ठीक है अब क्या है since budget represent all items of numbers ठीक है all items in numbers से क्योंकि budget सब कुछ सिरफ numbers में express करता है it become easier to compare actual figure with expected figure and take corrective plans subsequently ठीक है क्योंकि budget सबको number में express करता है ठीक है तो होता क्या है जब हमारे पास हर चीज का budget होता है example अनो sales का दिया था अगर हमारे पास sales का budget है कि हमारा x product January में इतनी sales लाएगा और जब हम actual January में sales हमारी जो actual हुई उसको लाके देखेंगे तो हम जब budget से मिलाएंगे तो हम देख पाएंगे कि भाई है हमारी budget के मुकाबले कम हुई है sales यह जादा हुई है ठीक है अगर कम हुई है तो हम उस तरीके से उसको ठीक करेंगे जादा हुई है तो उसी चीज को हम repeat कर देंगे ठीक है अब budget को एक चीज मैं मैंस final कर दूँ आप लोग वो घर वाले budget की तरह या एक general budget की तरह मत समल नहीं नगना कि मेरे पाद खर्चा क यह नहीं numbers में put करता है हर चीज का budget अब देखो यह क्या गयता है हमने क्या बोला कि कितने लोग चाहिए होंगे एक मंत में हमारी factory प्रोडक्शन के टाइम इसमें कोई हम यह थोड़ी ना देख रहे है हमारा कितना खर्चाय नहीं है यह बस numbers में बता रहे है कि facts and figures को ठीक है अब सुनो limitations of planning का क्या मतलब हुआ planning में क्या कमिया होती है अब सबसे पहले तो एक बात यह दिमाग में बिठा लो इस topic को पढ़ने से पहले भाई आप लोगों के plan game बहुत कमिया पढ़े है पर इसका मतलब यह नहीं planning होगी नहीं आपको planning करनी नहीं चाहिए हम यह topic is point of view से पढ़ रहे हैं कि planning करते हुए क्या चीजों से आपको बचना चाहिए क्या चीजें दिमाग में रखनी चाहिए अब सुनो भूल जाओ हम planning पढ़ रहे हैं हम class wealth के business studies पढ़ रहे हैं मैं तुमें case study दिखा रहा हूँ इसको तुमने समझ लिया ना तो इस topic को पूरा एकदम से समझ जाओगे और कभी जिन्दगी में भी नहीं भूलोगे क्या topic के study है हमारी देखो 2023 की बात है September की भाई GST Authority आती है Dream 11 के पास जो की आप लोगों को पता हो शायद एक fantasy sports company है जहां पे लोग जाते हैं और legal way में छोटे-छोटे amounts की bet लगाते हैं बहुत ads तुमने देखे हों कि भाई ड्रीम 11 पे जाके team बना लो ठीक अब क्या है इनको इन्होंने 40,000 करोड का notice भेजा कि भाई तुमने इतना tax की चोरी करी है यह tax भरो और आपको पता dream 11 की total company value ही लगबक 65,000 करोड रूपीज है पर यह हुआ क्यों इन्हों यह tax का notice क्यों भेजा क्योंकि उससे तुम्हें कोई tax नहीं भरा तुमने आज तक ठीक है अब तुम इतना कमा रहे तो हम भी थोड़ा सा कमा ले इन्होंने आके कहा कि तुम्हारी app पे जितने भी amount लोग जीतेंगे उस पे 28% tax तुम charge करो लोगों से और वो amount हमें आके दोगे पर इसमें सबसे बड़ा catch यह है कि ऐसा नहीं है कि जितनी future में होने वाली winnings है उन पे तुम्हें tax भरना है लोगों से लेकर जितनी पास में भी winnings हुई है ना लोगों से उनका भी tax लेके भरो लोगों से collect कर पारे हो ठीक है नहीं कर पारे हो अपनी जेब से बरो और उसकी calculation सरकार ने with penalties निकाली 40,000 करोड साथ क्या हुआ यहां पे भाई dream 11 लगबग साल का 500 से 200 करोड का profit कमाने लग गई थी 2022 की सोच चार्ट में भाई उनके CEO और सारा जो board members है वो मज़े से बैठे हैं उन्होंने example ले लेते हैं मुझे exactly नहीं पता उन्होंने example के तौर पर भाई target set कि यार इस सालना 10% से अपना customer base बढ़ाएंगे ठीक अब उसके लिए उन्होंने सारे department के गोल सेट कर दिये marketing department को का कि भाई तु मार्केटिंग पर ज्यादा खर्चा करो हमें चाहिए अपने सर्वर्स बढ़ाओ अपनी सारी technology को बढ़िया करो और customer से आएंगे हमारी आपको अच्छे से handle करना है तो भाई पूरी company उस गोल की तरफ चलने लग गई पर क्या हुआ एकदम से जून जुलाई में एक तो सरकार ने भयंकर सा रूल आके दे दिया और आपका September तक आते आते ने 40,000 करोड़ का नोटिस दे दिया अब सोचो पूरी company जो एकदम एक direction में जा रही है कि भाई यह तो 10% customer 10% customer base भणाना है हजारों लोग उस direction में लगे हुए है अब एक दम से सब कुछ काया पलट गई यह क्या हुआ है यही है हमारी limitations की planning जरा आप समझते जाओ देखते जाओ सबसे पहले हमारी limitation planning की क्या है planning leads to rigidity rigidity का क्या मतलब है क्या कहत तो क्या कहा गया है in an organization a well defined plan is drawn up with specific goals to be achieved within a specific period of time ठीक है एक well defined plan बनाया जाता है हर organization को ताकि कुछ specific goals achieve हो पाए कुछ frame of time में यहाँ पे हमने example किया लिया कि dream 11 को 10% customer base भढ़ाना है तो यह proper उन्होंने plan बनाया ताकि goal achieve हो these plans then decide the future course of action and managers may not be in a position to change it ठीक है और यही plans decide करते ही पूरी organization में क्या क्या actions होंगे monthly basis पे क्या का काम होगा हट department को क्या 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 करना है और यह situation पहुँच जाती है कि अगर कुछ बहुत बड़ा change होता है managers उस change को नहीं कर पाएंगे क्यों क्योंकि हम यहाँ पे हमारी local 15 employees है उन हजारों employees को रातो रात एकदम से सारी की सारी planning सारा का सारा जो system बनावा है उस सब को change करना managers के लिए बहुत ही जादा मुश्किल हो सकता है this kind of rigidity in plans may create difficulty और इसी तरीके rigidity plans की difficulty बना सकती organization के लिए manager need to be given enough flexibility to be able to cope with change circumstances और managers को top management को हमेशा इतना space देके चलना चाहिए इत अगर किसी तरीके का change आता है किसी तरीके का उन्हें चीजे अलग तरीके से करने पड़ी है किसी वज़े से तो वो वो कर पाई changes को अब इस case में ऐसा नहीं होना चाहिए ता hopefully ना हुआ हो कि finance department ने अपना मोटा मोटा सारा पैसा दे दिया marketing वालों को और HR वालों को नई hiring के के लिए और से marketing करने के लिए अब इसमें क्या हुआ उनके पास penalty आ गई अगर finance वालों के पास पैसा बचा ही नहीं तो वो टाक्स कैसे भरेंगे वो पैनल्टी कैसे भरेंगे और बेसलिए 40,000 क्रोड़ों तो कोई नहीं भरने वाला ठीक है उनके पास इतना पैसा ही नहीं ह ठीक है planning may not work in a dynamic environment अब ये तो तुम कहीं ना कहीं छूटते ही समझ जाना चाहिए dynamic का सबसे पहले क्या मतलब होता है हमने पिछले चैप्टर में कहीं जगे पढ़ा है dynamic का मतलब कुछ चीज जो हमेशा बदलती रहती है ठीक है अब यहां पे क्या गया गया है the business environment is dynamic and nothing is constant यह हमने पुछले business environment chapter में पढ़ा था कि business environment change होता रहता है कुछ भी constant नहीं होता है the environment consists of number of dimensions यह भी हमने पिछले chapter में बढ़ा था dimensions क्या क्यों होते business environment की economical, political, technological, legal, social यह सारी dimensions होती है the organization has to constantly adapt itself to changes ठीक है और organization को अपने आपको constantly यह जो changes होते है इनसे adapt करते रहना बढ़ता है अब यहाँ पर क्या हुआ समझो पहले तो economic environment में change आया कि उन्होंने tax lab लाकर दे दिया सारी companies के लिए GST 28% का अपने जीतने वाले लोगों से charge करो फिर September ताग आते है अधा legal environment dream 11 के साथ involved होगे जहाँ पर इन्हे tax notice भेदिया tax authority नहीं है ठीक है तो यह ऐसे environment change होता रहता है और उस changing environment में एक ऐसी जगे एक ऐसी country में जहाँ पर ऐसे environment तेजी से change हो जाता है वहाँ पर शयद plans ना काम करें तो planning की दो कमिया तो यह होती है planning rigid बना देता organization को और plans की वज़े से plans काम नहीं करते dynamic environment में ऐसा हो सकता है planning reduces creativity अब सब भूल जाओ जितना हमने dream 11 विग्यारा पड़ेते यह दोनों points तक हो गई बात खतम अब नहीं हम कहानी सुनेंगे ठीक है plannings ना creativity को reduce कर देता है पर तुम सबसे पहले सोच रहे होगे कि यह भाया अभी तो पिछले ही आपने वीडियो में ब दो इंसान है ठीक है एक चिंटू A है एक चिंटू B है तो creativity बढ़ाता है planning ठीक है पर planning creativity कम भी कर देता है एक अलग point of view से कैसे सुनो मैंना तुम्हें कहानी बताता हूं फिर तुम्हें सब कुछ समझ में आ जाएगा यह मैंने पहले भी बताई है देखो जब मैं college में था न बिजनस की for example आज देदी कि भाई गांधी नगर में जितने भी fashion वाले लोग है ना उनकी दुकानों के हमारा excel दी है उसमें उनके नाम एड्रेस फोन नंबर और बाकि सारी details भरो ठीक है तो हम पूरे दिन सारे interns बैटके 10-15 क्या करते थे भाई website पे जा रहे हैं उनको सारा क सारा डेटा उठा रहे हर दुकान का पेज़ खोल के और वो excel में डाल रहे है अब क्या हुआ मैं क्योंकि टेक्निकल बैक्राउंड से था मैंने एक आइडिया बनाया मैंने गया यहार हम बार बर सारा एक काम रिपीट क्यों करे जा रहे हैं हम क्यों बार बर website पे जा रहे है यहार बनाया दूब सकते हें कॉपी पेस्ट करने और को जोपीपीसे कॉपीसे कह रहे हैं मैंने एक सॉप्वैर मनायी चोटा जिसमें किpreneं क्या होता था आपको बस एक लिंक को पीच करना होता था उस दुकान का लिंक आपने मेरे में सार्षप्वेर सारा डेटा उठा कर पेस करने काम मेरा सॉप्फफ़ीर कर देता ता अब ये सॉप्फ़ीर जाके मैंने प्रपोज किया हमारे वहां के तॉप लिइवल आफ बीस इंग मी कि तेरी हिम्मत कैसे हो वह पैसे मांगने की कहने का मतलब क्या है यहाँ पर planning creativity को reduce कर देता है कैसे क्योंकि जो plans बनाते हैं जो काम करने का तरीका बनाते हैं और पूरे goals जो लोग set करते हैं वो actual काम नहीं करते हैं, actual काम कौन करते हैं, actual काम workforce करती है, lower management करती middle management को पता होता है पर top management को actual काम कैसे हो रहा है उन्हें पता ही नहीं, मैंने जो उनको आइडिया जाके प्रपोस किया, उन्हें आइडिया ही नहीं लगा कि मेरे सॉफ्वेर के थू जो काम 10 घंटे में होता था, वो काम 2 घंटे में हो जाएगा, पर उन्हें इस चीज का आइडिया नहीं कि मैंने कितनी तगड़ी उन लोगों के लि the top management usually the rest of the members just implement these plans planning हमेशा top management करती है और बाकि जितने भी members होते हैं organization में वो सिर्फ plan को implement करते हैं ठीक है most of the time employees do not even attempt to formulate a plan they only carry out orders majority times employees क्या होते हैं वो काम वो कोई plan बनाते भी नहीं वो सिर्फ orders यानि जो plans उपर से आते हैं उनको follow करते हम भी as an intern क्या करेते उन्होंने बता है copy paste करो हम copy paste करने बैठ गए और majority organization में appreciation भी होता है employees को कि भाई मैंने जैसे innovative solution दिया तो बहुत companies होती है और वो company बंद भी हो गए मैं तुम्हें मज़े की बात बताओं आज की डेट में Edu captain उस company से ज्यादा बड़ी organization है वो बंद हो चुकी है ठीक है तो ऐसी इसके फिर हाल होते हैं ठीक है planning involves huge cost plans बनाने में बहुत मोटे खर्चे आ जाते हैं बहुत मोटे बिला जाते हैं मैं तुम्हें एक मज़े की बात बताता हूं भाई मैं ऐसी सी में जब था ना और सुखदेव में भी मैं पढ़ा हूं ठीक वहाँ पर ना consultants आते हैं बड़ी बड़ी company ना consultants हायर करते हैं अपनी सारे plans बनाने के लिए अपनी कोई problem के solution के लिए और बहुत कोई भी दिक्कात आती है ना उसके लिए companies जो बहुत बड़ी होते हैं वो consultants हायर कर लेते हैं अब consultants कौन कौन से होते हैं McKenzie, Bain, Boston Consultancy Group ऐसी ऐसी companies होती है SRCC और सुखदेव में ना ये companies आके पता है freshers को कितने packages देती है भाई 18,000,000 रुपे का McKenzie देती है बें 14,000,000 के दे रही है पराथन और ये आके 32,000,000,000 रुपीज का package दे रही है बच्चों को ठीक है अब ये companies ऐसा क्यों करती हैं क्योंकि ये companies जब दूसरी companies के पास consultancy के लिए जाती है basically McKenzie को कोई दूसरी company मानो Colgate ने hire किया कि भाई या हमारे business में problem आ रही है या हमारा ये plan बनवान है बनवा हुआ के ठीक है अब ये बच्चों को इतनी freshness को अच्छी salary क्यों देते हैं क्योंकि ये खुद clients से इतना चार्ज कर पाते हैं और इस बात को समझो कि भाई planning कितना costly business हो जाता है इस level पर जब companies बड़ी हो जाती है तो यहीं यहाँ पर कहा गया है when plans are drawn huge costs are involved in their formation बहुत मोटी cost लगती है consultants को hire किया जाता है और experts को hire किया जाता है these may be in terms of time and money ये हो सकता है time के भी cost में और money के भी cost में for example checking accuracy of facts may involve a lot of time detailed plans require scientific calculation to ascertain facts and figures ठीक है इन्होंने एक अलग तरीके मैंने consultant का example दिया NCRT ने scientific calculations बोला है कि निकालनी पड़ती है facts or figure को confirm करने के लिए the costs incurred sometimes may not justify the benefits derived from the plans और कभी कबार ये हो जाता है कि planning करने में इतना खर्चा आ जाता है कि जितना उससे benefit होता है वो कम होता है ठीक है अब सुनो next हमारी क्या limitation है planning is a time consuming process ठीक है ये ना मुझे ऐसा लगता है जिसने NCRT लिखे न उसने थोड़ा सा मीम प्ले कर दिया मतलब बड़ी funny सी बात लिखी है sometimes plan to be drawn plans to be drawn up take so much of time that there is not in a much time left for their implementation कभी कभार planning करने में इतना time लग जाता है कि plan को implement करने का plan के दिएवे action को करने का time ही नहीं बचता किसी funny सी बात होगी सोचो कि building का map बनाने में इतना time लग गया building का map बनाने में लग गया एक साल building बन रही है दो महीने में तो कितना troll moment है right last है planning does not guarantee success planning का मतलब ये नहीं है कि आपने plan मना लिया और आपका वो plan successful होगा यह होगा ठीक है अब इसके हाँ पर तीन रीजन दिये हैं कि planning क्यों successful ना हो any plan needs to be translated into action or it becomes meaningless first reason यह दिया है कि हर plan को आपको action मैंने gym मैंने plan मना है कि मेरे को weight कम करना है मैंने gym की खरीली membership भी इतना तक मैंने plan मना लिया पर अगर मैं action ही नहीं कर रहा तो भाई क्या हुआ membership बिकार हो गई plan managers may have tendency to rely on previously tried and tested successful plan it is not always true that just because a plan work has worked before it will work again ठीक है यह second reason है कि managers की अक्सर आदत क्या होती है कि वो वही plans use करते हैं जो पिछले साल या पिछले सालों में work करेते हैं पर जरूरी नहीं है कि पिछले साल जो plan work किया था वो इस साल भी करेगा क्योंकि business environment और business की जो सारे competitors और सारी environment होता है वो इतने सारे factors plans जो बनते हैं वो इतने सारे factors पर बनते हैं और कितना भी सोच लो कितनी भी planning कर लो जरूरी नहीं है आप सारे factors को consider कर पाओ तो uncertainty इतनी जादा होती है कि plan fail हो सकता है यह तीन रीजन होते हैं कि plan आपका ना successful हो ठीक है यहाँ पर हमारा limitations of planning का topic खतम हो अगर एंड तक वीडियो देखिए तो समझ भी आई आए और पसंद भी आए अगर मैंने इतनी मेहनत करी है रात के बज़े बैटके वीडियो बना रहा हूं तो तुम इतनी से मेहनत कर दो वीडियो पॉस करके like कर दो और comment में जरूर बताना कैसे लगा material और बहुत ही मेरी दिल से दूआ मिलेगी तुम्हारे दस नंबर सिर्फ मेरी दूआ से फालत हुआएंगे अगर तुम जाके अपने दोस्तों के वाट्साइप ग्रूप पे इसको शेयर कर दोगे ठीक है गाइस तो बेस्ट आफ लक एंड बाई